Welcome back to my new video. इस वीडियो में हम इंस्टेंट ई pan card को बनाने की फुल प्रोसेस बताने वाला हूँ, तो आप लास्ट तक बने रहेगा। आप घर बैठे अपने मोबाइल में इंस्टेंट ई pan card बना सकते हो, वो भी बिल्कुल फ्री, कोई फीस नहीं लगेगी। हालांकि ऑनलाइन पर बनाते हैं तो आपको फिज़िकल pan card के 300 से 400 रुपये फ़ीस देनी पड़ती है, बट आपको डिजिटली आप ई इंस्टेंट ई pan card बना सकते हो सिर्फ 5 से 10 मिनट में। तो आप लास्ट तक बने रहिएगा, इस वीडियो में आपको पूरी डिटेल बताने वाला हूँ। तो आपको आ जाना है अपने क्रोम ब्राउज़र पर। किसी भी क्रोम ब्राउज़र पर आकर आपको सर्च करना है e filing. E filing search करने के बाद आपको फर्स्ट वेबसाइट दिख जाएगी, ई फाइलिंग इनकम टैक्स पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद बैक कर पर क्लिक करना है, बैक पर। फिर नीचे की ओर आना है। आपको नीचे की ओर आना है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा इंस्टेंट ई pan card, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको ई के वाई सी के ज़रिए आपको pan card बनाना होगा, वो भी digitally sign PAN card issue electronic format based on E K Y C. आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक होना ज़रूरी है, उससे ही आपका ई के वाई सी के ज़रिए आपका pan card बनेगा। तो आपको गेट न्यू ई पैन पर क्लिक करना है। First get new e PAN यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको ऊपर आपके 12 डिजिट मतलब 12 अंक के नंबर डाल देना है, आधार नंबर यहाँ पर, और नीचे आई कंफर्म that इस पर क्लिक करके कंटिन्यू पर क्लिक करना है। ऊपर 12 डिजिट के नंबर डाल देना है आधार नंबर, और आई कंफर्म that पर क्लिक करके कंटिन्यू पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपने अपने आधार नंबर डालकर और आई कंफर्म पर क्लिक करके कंटिन्यू पर क्लिक करना है। फिर आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेरेंस आएगा जिसमें आपको ये पूरा पढ़ लेना है, नहीं पढ़ोगे फिर भी चलेगा। फिर नीचे टिक का ऑप्शन आएगा, I have read the consent term and agree to proceed further, इस पर टिक करके कंटिन्यू पर फिर से क्लिक कर देना है।
फिर आपके सामने चेक your phone मतलब ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको डालकर यहाँ पर I agree to validate my Aadhaar detail with UIDAI, इस पर फिर से टिक करके कंटिन्यू पर क्लिक करना है। फिर आपके सामने आधार में जो भी पूरी डिटेल है वो आपके pan card में आ जाएगी, जो कि आपका फ़ोटो और आधार नंबर आ जाएगा, नेम आपको पूरा चेक कर लेना है, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर आ जाएगा, मोबाइल नंबर आ जाएगा और ईमेल आईडी और एड्रेस। फिर आपको I expect I accept that पर क्लिक करके कंटिन्यू पर फिर से क्लिक कर देना है। फिर आपके सामने your request for e PAN has been submitted successfully का ऑप्शन आ जाएगा। एक्नॉलेजमेंट नंबर आपको मिल जाएंगे, जो कि ये रहे F O S zero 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 बयालीस एक सौ अंठानवे। इसको आपको सेव करके रख लेना है या स्क्रीनशॉट ले लेना है और कहीं सही सुरक्षित जगह पर रख देना है। ये आपको बहुत काम आएंगे, एक्नॉलेजमेंट नंबर स्टेटस देखने में और डाउनलोड करने में काम आएंगे। फिर आपको गो टू लॉगिन पर क्लिक करना है। गो टू लॉगिन पर क्लिक करने के बाद फिर से आपको बाहर की ओर आ जाएंगे आप और फिर से इंस्टेंट ई पैन पर क्लिक करना है। इंस्टेंट ई पेपन ई पैन पर क्लिक करने के बाद आप अपडेट पैन डिटेल, अगर आपको लगता है कि आपकी जो के मतलब के वाई सी के ज़रिए आपने आधार से किया है उसमें कुछ गलत लगता है तो आप अपडेट पैन डिटेल पर जाकर अपडेट कर सकते हो आपकी डिटेल्स। तो अगर आपको अब अपडेट करने का लग रहा है तो आप फिर से अपडेट पैन पर क्लिक करना है। अपडेट पैन पर क्लिक करने के बाद आपको चेक स्टेटस डाउनलोड पैन, तो आपको आधार नंबर आपके डाल देना है और कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। आधार नंबर डालने के बाद उस आपके आधार से लिंक जो मोबाइल नंबर है उस पर एक ओटीपी आएगा, उसे आप यहाँ पर डाल दें और I agree पर टिक करके कंटिन्यू पर फिर से क्लिक कर दें। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको जो भी डिटेल करेक्ट करना है, जो भी आपको सही करना है उस पर टिक लगा देना है और उसे सही कर लेना है, क्योंकि अगर आप इसे अभी सही नहीं करोगे तो बाद में आपको फ़ीस लगेगी जो कि बहुत ज़्यादा लगेगी। तो आप यहीं पे करेक्ट कर लें आपकी डिटेल, आधार डिटेल और पैन डिटेल को मिला ले, क्योंकि उसमें सही है या कुछ भी आपको करेक्शन करना है तो कर ले। फिर आई एबोव डिटेल करेक्ट पर टिक करके फिर से आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। फिर आगे की ओर की ओर आपको जो भी सही करना है, आपको मोबाइल डेट ऑफ बर्थ सही करना है दोनों में, मतलब पहले क्या था और बाद में क्या था, आफ्टर अपडेटिंग मतलब पहले करंट मतलब जो आपके आधार में था वो डिटेल, और आफ्टर अपडेटिंग मतलब जो आपने अपडेट किया तो वो आप मिला लें। डेट ऑफ बर्थ दोनों में अलग अलग है, मोबाइल नंबर अगर आपके सही दोनों में एक ही है तो फिर रहने दें। मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी अगर आपको अलग-अलग अपडेट करना है तो कर सकते हो। आपके आधार में मोबाइल नंबर अलग हो या पेन में अलग रखना है तो रख सकते हो। फिर आपको कंफर्म डेट पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको your request for request for updating PAN detail with income tax department based on K Y C detail as per Aadhaar has been submitted. आपका अपडेट का जो रिक्वेस्ट है वो आप भेज दिया गया है और उसका भी एक्नॉलेजमेंट नंबर मिल जाएगा, तो आप इसे भी सेव करके रखें, सेव करके रख लें। फिर आपको गो टू लॉगिन पर फिर से क्लिक कर देना है। गो टू लॉगिन पर क्लिक करने के बाद फिर से आप बाहर की ओर आ जाएंगे। फिर से आपको इंस्टेंट ई पेन पर क्लिक करना है। इंस्टेंट ई पेन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने थर्ड ऑप्शन आएगा। अगर हाँ गेट न्यू ई पेन मतलब आप आपने फर्स्ट ही टाइम आपने सही सब आपकी डिटेल पूरी सही है तो आपको सेकंड करने की कोई ज़रूरत नहीं है, अपडेट पेन डिटेल करने की कोई ज़रूरत नहीं है। डायरेक्ट आप आकर चेक स्टेटस और डाउनलोड पेन पर आकर कंटिन्यू पर क्लिक करके आप स्टेटस देख सकते हो कि आपका पेन कितने दिन में बनकर रेडी हो जाएगा। तो आपको चेक स्टेटस डाउनलोड पेन पर कंटिन्यू पर क्लिक करना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद फिर आपके चेक स्टेटस और डाउनलोड pan card में आधार नंबर मांगेंगे जो कि आपको डाल देना है और कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। फिर उसी आधार नंबर पे आपको ओटीपी आएगा, वो ओटीपी डालकर आपको I agree पर टिक करके फिर कंटिन्यू, फिर से कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। फिर आपके सामने न्यू pan card अलॉटमेंट जो कि 4 मार्च 2021 अलॉटमेंट आपको 4 मार्च तक आपको आपका पेन आ जाएगा। तो फ़िलहाल मतलब अगर आपने request for new e PAN allotment submitted पर 1 मार्च 2021 को किया है तो <clears throat> आपका न्यू ई पेन अलॉटेड मतलब आपका नया pan card 4 मार्च 2021 को आ जाएगा। इस प्रकार आप स्टेटस देख सकते हो और डाउनलोड ई पेन पर क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हो या व्यू ई पेन मतलब आप देखना चाहते हो तो व्यू ई पेन पर क्लिक करके देख सकते हो।
और डाउनलोड करना है तो डाउनलोड ई पेन पर क्लिक कर देना है। अगर यह वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें क्योंकि आपके परिवार में बहुत से जनों का pan card नहीं बना होगा और वो फ्री बना सकते हैं अपने मोबाइल से, तो आपके परिवार में फ़ायदा मिल जाएगा। क्योंकि ऑनलाइन पर जाकर आप 400 से 500 रुपये यूँ ही आप फिज़िकल pan card अगर मंगवा सकते हो तो उसका भी वीडियो बना दूँगा। तो थैंक यू सो मच।